नमस्कार दोस्तों, मैं uday lad फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी के चहीते चैनल INDIAN मुर्गी पालन और इंडियन किसान के एक नए वीडियो में। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है, दुनिया का सबसे बेहतर ब्रीड अगर कोई होगी तो दोस्तों देसी मुर्गी है। पिछले बहुत सालों से दोस्तों देसी मुर्गी आपकी सेवा कर रही है, लेकिन दोस्तों जब बरसाती मौसम उसके अंत पर आता है और सर्दियों का मौसम शुरू होता है, ऐसे में दोस्तों वहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंड गिरनी शुरू हो जाती है। और ऐसे में दोस्तों एक तो हमारी जो मुर्गी होती है उसका जिस्म ठंडा रहता है, बदन ठंडा रहता है, और साथ ही में दोस्तों हमारी जो मुर्गी होती है उसके अड़ोस पड़ोस का अगर तापमान घट जाता है और वातावरण ठंडा हो जाता है तो ऐसे में दोस्तों हमारी मुर्गियों का अंडों का प्रोडक्शन घटने लगता है। वैसे तो बात करें तो सर्दियों के मौसम में अंडों को सबसे ज़्यादा डिमांड होती है, लेकिन ऐसे वक्त में अगर हमारी मुर्गियां जो होगी दोस्तों, उन मुर्गियों के पास से हमें अंडे ज़्यादा मिलने की बजाय कम मिल रहे होंगे तो दोस्तों हमें मार्केट अच्छी होकर भी बहुत ज़्यादा लाभ मिल नहीं सकेगा। इसलिए दोस्तों अगर आपको भी सर्दियों के मौसम में या बरसात के आखिर में अंत में दोस्तों अंडों का प्रोडक्शन बढ़ाना है तो दोस्तों बहुत सिंपल तरीका है। फीड का मैं एक ऐसा आपको टाइम टेबल दूंगा जिसके माध्यम से दोस्तों आने वाले सर्दियों के मौसम में आपका अंडों का प्रोडक्शन लगभग तीस प्रतिशत तक बढ़ जाएगा। आपकी मुर्गियों पर बीमारियां भी नहीं आएगी, डाइजेस्टिव सिस्टम बहुत अच्छे तरीके से वहां पर काम करेंगी और पाचन तंत्र अच्छा काम करेगा तो सौ प्रतिशत वह मुर्गी अंडों का प्रोडक्शन भी आपको ज़्यादा वहां पर जो है दोस्तों लाकर दिखाएंगे। इसके लिए दोस्तों यह वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत छोटी-छोटी बातों को सम्मिलित करते हुए मैंने ये वीडियो तैयार किया है कि जिसमें दोस्तों आपका खर्चा सौ प्रतिशत नहीं बढ़ेगा। जो हमारे पास मौजूद है उन्हीं तत्वों का इस्तेमाल करते हुए फिर की एक ऐसी रचना मैंने बनाई है दोस्तों कि जिसके माध्यम से आपको यह भी बताया जाएगा कि क्यों आपका अंडों का प्रोडक्शन सर्दियों के मौसम में घटता है और उसे कैसे बढ़ाया जाए। दोस्तों ये मैं आपको रीज़न और रिजल्ट के साथ दोनों भी बातें बताऊंगा, इसलिए वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, शुरुआत से लेकर अंत तक देखिए। देखने के बाद आपको यह वीडियो सौ प्रतिशत पसंद आएगा। साथ ही में दोस्तों यह वीडियो पसंद आने के बाद लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों के पास और मुर्गी पालक भाइयों के पास यह और ऐसे वीडियो पहुंचाने के लिए ज़रूर शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर सकते हो। रहा होगा आपका Subscribe करना तो हर एक किसान भाई से हाथ जोड़कर विनती है और मुर्गी पालक भाई से भी हाथ जोड़कर विनती है, इस वीडियो के दाएं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दो ताकि आपको आने वाला हर वीडियो देखने को मिल सके। आपके मन में कोई तकलीफ, समस्या, आपत्ति, संकट, सवाल हो तो दोस्तों कृपया कमेंट सेक्शन के जरिए भेजें। आने वाले वीडियो के माध्यम से आपको उचित सौ प्रतिशत जवाब दिया जाएगा। साथ ही में दोस्तों अगर आपको मार्केटिंग के लिए सहायता चाहिए होगी तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है दोस्तों, उसे Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल करके दोस्तों आप सहायता प्राप्त कर सकते हो। और जिसे ऐसा Subscribe करना असंभव लगता है वह यूट्यूब पर आने के बाद टाइप कर सकता है। यहाँ पर I N D I A N space K I S N space अट्ठासी यानी इंडियन किसान अट्ठासी दोस्तों, इसके माध्यम से भी आप Subscribe करके ले सकते हो और मार्केटिंग में सहायता प्राप्त कर सकते हो। तो देखिए दोस्तों, हम सीधे पॉइंट पर आ जाते हैं कि किस माध्यम से और कौन सी खाद्य पद्धति का इस्तेमाल करते हुए हम अंडों का प्रोडक्शन बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट बात होती है कि हमारी मुर्गियों को लगने वाला जो 100 ग्राम का हर दिन का फीड होता है दोस्तों, उसका 50 प्रतिशत भाग हमें सर्दियों के मौसम में थोड़ा उसमें बदलाव करना पड़ता है, जिसके माध्यम से आपका अंडों का प्रोडक्शन बढ़ेगा। दोस्तों, क्यों सर्दियों के मौसम में या बरसात के मौसम में मुर्गियों का अंडों का प्रोडक्शन कम होता है, तो इसकी सबसे बड़ी वजह होती है दोस्तों आजू बाजू के परिसर में, यानी अड़ोस पड़ोस का जो परिसर होता है दोस्तों, उसमें जो तापमान घटने लगता है और मुर्गी वैसे तो ठंड जिस्म की होती है, ठंडे बदन की होती है, तो ऐसे में दोस्तों वहाँ पर भी टेम्परेचर घटने लगता है। घटने वाला यह टेम्परेचर दोस्तों मुर्गियों में वहाँ पर हीट कम करता है तैयार। इसकी वजह से दोस्तों मुर्गियों की इच्छा होकर भी वहाँ पर अंडों का प्रोडक्शन घट जाता है, क्योंकि मुर्गियों का अंडों का प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए एक अलग तरह की गर्माहट चाहिए होती है। अभी आपको तो यह बात पता चल गई, समस्या पता चल गई कि मुर्गियां क्यों सर्दियों के मौसम में और बरसात के मौसम में अंडों का प्रोडक्शन कम देते हैं। तो इसकी सबसे बड़ी वजह है दोस्तों कि मुर्गियों को गर्माहट मिल नहीं पाती है। तो हमें क्या करना है दोस्तों, मुर्गियों को कौन कौन सा फीड देना चाहिए यह पहले हम यहाँ पर पार्ट में देखेंगे। दूसरे पार्ट में देखेंगे कि मुर्गियों को कौन सा फीड देना नहीं चाहिए। इसके माध्यम से दोस्तों आपके मुर्गियों का 100 प्रतिशत अंडों का प्रोडक्शन 30 या 30 से ऊपर भी बढ़ सकता है। और आपकी अगर कहीं कोई वहाँ पर खुड़क मुर्गी होगी जो कि बहुत दिन से अंडों पर नहीं आई होगी तो दोस्तों वह भी अंडों पर आ जाएगी। तो देखिए दोस्तों, सबसे इम्पोर्टेंट बात खाद्य पद्धति के बारे में यह होती है दोस्तों, अगर हम फीड मैनेजमेंट की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों हमें गर्माहट मुर्गियों को देने वाले फीड का इंतजाम और वहाँ पर दोस्तों टोटल कैलकुलेशन करना पड़ेगा। इसके दरमियान दोस्तों आपको तकरीबन 20 ग्राम तक गेहूं का इस्तेमाल करना है, 15 ग्राम तक मकाई का इस्तेमाल करना है और 15 ग्राम तक चावल का इस्तेमाल करना है। इन सभी का एक वहाँ पर आप जो है दोस्तों छोटे छोटे उनका जो है दोस्तों टुकड़े में उनको तैयार करके उस पर दोस्तों आपको क्या करना है, गुड़ पानी का छिड़काव करना है। इसके माध्यम से क्या होगा दोस्तों, आपकी जो मुर्गियां होंगी उनको एक तो वो बहुत ही बड़े चाव से फिर खाएंगी। दूसरी बात दोस्तों, गेहूं, मकाई और बाजरा में जो मौजूदा तत्व होते हैं कि जिसमें दोस्तों बहुत ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट्स और हीट तैयार करनी यानी गर्माहट तैयार करने का सबसे बड़ा मौजूदा तत्व है। उसके माध्यम से अगर हम बात करते हैं तो दोस्तों ऐसे में बात करते हुए आपको एक बात बता पता चलनी चाहिए दोस्तों कि इससे तो गर्माहट आपकी तैयार हो जाएंगी मुर्गियों के शरीर में, लेकिन उसके साथ साथ गुड़ पानी का छिड़काव करने के वजह से दोस्तों यह जो होने वाली गर्माहट है दुगने तौर पर तैयार हो जाएगी। इसके माध्यम से दोस्तों अपने आप आपका अंडों का प्रोडक्शन वहां पर बढ़ जाएगा और बढ़ने वाला अंडों का प्रोडक्शन दोस्तों आपकी तरक्की का सबसे बड़ा मार्ग प्रशस्त कर सकता है।
इसलिए दोस्तों एक बात यहाँ पर आपको जाननी होगी कि आपको 20 ग्राम गेहूं, 15 ग्राम तक मकई और 15 ग्राम तक चावल का एक वहाँ पर जो है दोस्तों छोटे-छोटे पीसों में बांटकर उनका तैयार कर कर उसे गुड़ पानी का छिड़काव करना है। इसके माध्यम से 100% दोस्तों आपके मुर्गियों का अंडों का प्रोडक्शन आने वाले 4 से लेकर 8 दिनों में वहां पर बढ़ जाएगा। यह अंडों का प्रोडक्शन कम से कम 30 से लेकर ज़्यादा से ज़्यादा 50 या 60% तक भी बढ़ सकता है। और जो मुर्गी अंडों पर जल्दी नहीं आ रही वैसी खुड़क मुर्गी भी बहुत जल्दी अंडों पर आ जाती है। उसके बाद दोस्तों आपको इसके साथ और क्या करना है कि हर मुर्गी को वहाँ पर लहसुन जो है दोस्तों 7 से लेकर 10 ग्राम के करीब करीब आपको प्रतिदिन देना है। इसके माध्यम से एक अलग तरह की गर्माहट तैयार हो जाती है और उसके माध्यम से जो मुर्गियों के और मुर्गों का कॉम्बिनेशन तैयार होता है, जो एक्टिविटी होनी चाहिए वह सेक्सुअल एक्टिविटी भी वहाँ पर ज़्यादा तौर पर हो जाती है और उसके कारणवश भी दोस्तों बहुत ज़्यादा अंडों का प्रोडक्शन हमें पाने में कोई भी तकलीफ नहीं होती है। उसके साथ ही दोस्तों हम जो लहसुन देते हैं उसके साथ साथ दोस्तों अगर आप अदरक पानी देंगे, साथ ही में दोस्तों गुड़ पानी का एक मिश्र जो मिश्रण है दोस्तों हफ्ते में 2 बार, और तुलसी पत्तों का इस्तेमाल और हल्दी का इस्तेमाल करेंगे तो एंटीऑक्सीडेंट यह जो पदार्थ होने के कारणवश दोस्तों आपका अंडों का प्रोडक्शन अपने आप बढ़ता है। साथ ही में दोस्तों इन मौजूदा तत्वों के अनुसार जो गर्माहट मिलती है उसके कारणवश दोस्तों मुर्गियों के शरीर में जो बैक्टीरिया और वायरस, वायरस पनपने की कोशिश करता है दोस्तों वह भी जल जाता है। इसके कारणवश मुर्गियां बीमार नहीं गिरती है दोस्तों। तंदुरुस्त मुर्गी का अंडों का प्रोडक्शन अपने आप ज़्यादा रहता है, यह बात तो आपको 100% पता होगी। इसलिए दोस्तों यहाँ पर यह बात तो आपने जान ली कि किस तरह से हम गेहूं का, वहाँ पर मकाई का और चावल का एक मिश्रण तैयार करके उसके अंदर गुड़ पानी का इस्तेमाल करते हुए किस तरह से अंडों का प्रोडक्शन बढ़ा सकते। उसके साथ ही दोस्तों आपको 15 दिन में ब्रोटॉन इस लिवर टॉनिक का 2 बार इस्तेमाल करना है। आपको 15 दिन में 2 बार वाइमरॉल इस मल्टीविटामिन का इस्तेमाल करना है। आपको 15 दिन में 2 बार ऑस्ट्रावेट इस कैल्शियम घटक का इस्तेमाल करना है और लेक्सिन पाउडर जो दूसरे मौजूदा तत्व होते हैं उनका भी इस्तेमाल करना है। साथ ही में दोस्तों मुर्गियों के शरीर में फीड देते हुए सभी बातें कंप्लीट होगी हम बता नहीं सकते हैं। ऐसे में तकरीबन हर देसी मुर्गी के लिए 10 ग्राम और दूसरी मुर्गी के लिए 15 से 20 ग्राम तक आपको layer feed का इस्तेमाल करना है। इससे माध्यम से मुर्गियों के शरीर में अंडों का प्रोडक्शन बना तैयार होने के लिए जो मौजूदा घटक और तत्व आवश्यक होते हैं वह भी उसे मिल जाएंगे। इसके माध्यम से दोस्तों आपकी मुर्गियों का शरीर भी वहां पर बढ़ने लगेगा, पेट भी भर जाएगा और अंडों का प्रोडक्शन अनगिनत लेवल पर भी पहुंचा सकेंगे आप। साथ ही में दोस्तों हमने यह जाना कि क्या हमें करना चाहिए, अभी जानते हैं कि हमें क्या टालना चाहिए। दोस्तों मुर्गियों के शरीर में ठंडाहट ये सबसे बड़ा मुद्दा हमारा, अगर सर्दियों के और बरसात के मौसम की बात करें तो होगा, लेकिन ऐसे मौसम में बात करें तो दोस्तों मुर्गियों के शरीर में और ठंडापन लाने वाले घटकों को हमें त्यागना पड़ेगा। ऐसे में दोस्तों यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि दोस्तों यहाँ पर मेरे सभी मुर्गी पालक भाई प्याज का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते हैं, तो दोस्तों आपको एक ही काम करना है, बरसात और सर्दियों के मौसम में दोस्तों आपको प्याज का इस्तेमाल 100% टालना है।
और आपको एक बात और बताता हूं दोस्तों, बरसात में और जो मौसम होता है सर्दियों का, यानी कि इतना भी बताता हूं आपको कि समझो आप मार्च अप्रैल मई जहां पर बहुत ज़्यादा वहां पर जो है दोस्तों तीव्रता होती है गर्मियों की, तो दोस्तों तेज़ गर्मी में सिर्फ आपको प्याज का इस्तेमाल करना है। बाकी आठ से लेकर नौ महीने तक आप प्याज का इस्तेमाल मत कीजिए। इसके माध्यम से सर्दी भी हो सकती है, रानीखेत और सीआरडी बीमारी लगने का धोखा बना रहता है। साथ ही में दोस्तों और ठंडे फीड की बात करें तो दोस्तों ठंडा फीड होता है ज्वार का, बाजरा का। दोस्तों इस फीड का इस्तेमाल तेज़ गर्मी के साथ करिए, यानी कि एक्स्ट्रा ठंडापन मुर्गियों के शरीर में कृपया मत लाइए। और साथ ही में दोस्तों हाइड्रोपोनिक पद्धति का बरसात में और साथ ही में दोस्तों आपको यहाँ पर सर्दियों के मौसम में इस्तेमाल नहीं करना है दोस्तों। और साथ ही में जो कुछ गीला या बहुत ज़्यादा आप वहाँ पर हरा जो वहाँ पर सब्जी हो तरकारी दोस्तों इनका भी इस्तेमाल आपको नहीं करना है। थोड़ा बहुत दिया तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो दोस्तों ऐसी मैनेजमेंट लगाकर आपका फीड का भी मैनेजमेंट हो जाएगा, खर्चा भी नहीं बढ़ेगा और साथ ही में दोस्तों आपको अंडे का प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा मिल सकेगा। इसलिए दोस्तों एक बात जानिए कि अंडों का प्रोडक्शन बढ़ाना बहुत बड़ी दिक्कत की बात नहीं, लेकिन मुर्गियों के शरीर की गर्माहट अगर बढ़ाने में सफल हो गए तो दोस्तों सौ प्रतिशत आपके अंडों का प्रोडक्शन बढ़ने लगेगा। इसमें आप सहजन के पत्तियों का, फूलों का और दोस्तों साथ ही में फलियों का इस्तेमाल कर सकते हैं। घर में कुछ ना कुछ सहजन के पौधे या खेत में लगा दीजिए, इससे भी बहुत ज़्यादा सहायता हो जाती है। साथ ही में दोस्तों जो मुर्गी बहुत दिन से अंडे पर नहीं आ रही है दोस्तों उसको गुड़ पानी पिलाए हफ्ते में दो बार। और साथ ही में दोस्तों उस जो मुर्गी है उसको चाय पत्ती जो होती है वह हम इस्तेमाल करने के बाद जो बचती है उसको खिला दीजिए, लहसुन खिला दीजिए और उसे बाहर जाके मुर्गे के पास छोड़ दीजिए। बस अपना काम मुर्गा कर लेगा और मुर्गी अपने आप बहुत जल्दी अंडे पर आ जाएगी। इसके बारे में आपका क्या सोचना है, क्या ख्याल है दोस्तों? आपको यह वीडियो पसंद तो आया होगा और बहुत ज़्यादा छोटी छोटी बातों की जानकारी आज मैंने आपको दी है। आशा करता हूँ ये मार्गदर्शन आपको पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ आप एक जाते हुए लाइक कर दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों के पास और मुर्गी पालक भाइयों के पास ये और ऐसे वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। उसके लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक भी शेयर कर सकते हो। रहा होगा आपका Subscribe करना तो हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई से हाथ जोड़कर विनती है कि दोस्तों मैं आप में का ही एक हूँ, आपका ही भाई हूँ, आप ना समझकर दोस्तों इस चैनल को Subscribe कीजिए। इसलिए इस वीडियो के दाएं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में घंटे आएंगे, इस घंटे को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दो ताकि आपको आने वाला हर वीडियो देखने को मिल सके। तो दोस्तों ऐसा एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त uday lad आप सभी के चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन और इंडियन किसान पर मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई का और मुर्गी पालक भाई का तहे दिल से फिर एक बार बहुत बहुत आभार।